एक नकरात्मक विचार आया नहीं है कहते हैं ना कि एक नकरात्मक विचार सौ नकरात्मक विचारों को निमंत्रन देता है कैसे और ये काम मनुश्य खुद करता है एक नकरात्मक विचार उसके अंदर आया नहीं कि आगे कि वो खुद ही सोच लेता है कि उसका जीवन कैसे खराब होने वाला है जबके वो होने की ना होने की संभावना भी कुछ भी नहीं है इसे माली जी एक बच्चा है उसको कल पेपर देने जाना है दसवी के पेपर होंगे बारवी के होंगे तो माली जी कल उसका पेपर है अब उसके दिमाग में पहला नकरात्मक विचार आया अगर पेपर अच्छा नहीं गया तो यहां से उसकी यात्रा शुरू हो रही है अब उसकी यात्रा सुनिये आप तो उसके दिमाग में आया कल का पेपर अच्छा नहीं गया तो तो पास नहीं होंगे पास नहीं होंगे तो कॉलेज नहीं मिलेगा कॉलेज नहीं मिली तो डिग्री नहीं मिलेगी, डिग्री नहीं मिली तो नौकरी नहीं मिलेगी, नौकरी नहीं मिली तो शादी नहीं होगी, शादी नहीं हुई तो परिवार नहीं होगा, परिवार नहीं हुआ तो समाज क्या कहेगा कहां कल पेपर देना है उसने शादी बच्चे तक के जबके इन सब के होने की संभावना ना के बराबर है उसको कुछ नहीं पता पर एक नकरात्मक विचार सौ नकरात्मक विचारों को निमंत्रन देता है